नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने IAS prep academy YouTube channel पर। हम लोग रोज की तरह आज भी डिस्कस करने जा रहे हैं करंट अफेयर। साल भर का पूरा करंट अफेयर है और ये किसी भी आगामी परीक्षा के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके अंतर्गत हम 20 क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, लेकिन 20 क्वेश्चन के एक्सप्लेनेशन के तहत हम बहुत सारे अन्य प्रश्नों की तैयारी कर लेते हैं। तो आप ये सीरीज अगर देख रहे हैं तो आपका साल भर का करंट अफेयर अच्छे से तैयार हो जाएगा। चलिए शुरू करते हैं इस करंट अफेयर की श्रृंखला को और इसका पहला प्रश्न लेते हैं। पहला प्रश्न है, हाल ही में किस राज्य सरकार द्वारा फसली ऋणों पर 4,750 करोड़ रुपए का ब्याज और जुर्माना माफ कर दिया गया? तो ऐसा करने वाला राज्य जो है वह है हरियाणा। सी ऑप्शन इसका करेक्ट है। हरियाणा में जब चुनाव होने वाले थे तो चुनाव के पहले हरियाणा सरकार ने ये किया था और ऐसा होता है, एक प्रचलन हो गया है, एक फैशन चला है चुनाव जीतने का, जिसमें ऐसी लोक लुभावन नीतियों को चुनाव से पहले किया जाता है, लॉन्च किया जाता है, जिससे कि लाभ मिले उनका। लेकिन ये देश के हित में नहीं होता है, आर्थिक जो स्थिति है हमारे देश की उसके हित में नहीं होता है ये। लेकिन अब लोग करते हैं, लोग का मतलब जो लोग सत्ता में है वो लोग करते हैं। चलिए अगला प्रश्न है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को किस कार्य हेतु बिल मेलिंडा गेट्स फाउंडेशन की ओर से सम्मानित किया गया? तो ये जो इनका कार्य था वो कार्य था स्वच्छ भारत मिशन। स्वच्छ भारत मिशन के लिए इनको सम्मानित किया गया है। पूरे विश्व स्तर पर ये जो स्वच्छ भारत मिशन है इसकी बहुत बड़े स्तर पर तारीफ होती रहती है। इसके लिए इनको जब ये अमेरिका गए थे, अमेरिका जब इन्होंने हाउडी मोदी वाला जो कार्यक्रम हुआ था उसी के समय बिल और मेलिंडा गेट्स का जो फाउंडेशन है उसने इनको सम्मानित किया था। बिल और मेलिंडा गेट्स के बारे में मैं आपको बता दूं तो बिल गेट्स विश्व के सबसे बड़े आदमी हैं और जो कंपनी है माइक्रोसॉफ्ट, जिसका विंडो हम लोग यूज करते हैं, है ना, विंडोज जिनके हैं और बहुत सारी चीज़ें इनके हैं, बिंग सर्च इंजन है इनका, तो उन्हीं का, उन्हीं की कंपनी है, बिल गेट्स का ही है। अगला प्रश्न, नागरिकों को बेहतर मतदान सेवाएं प्रदान करने तथा निर्वाचन आयोग तथा मतदाताओं के बीच संवाद को बेहतर बनाने के लिए चुनाव आयोग ने निम्नलिखित में से कौन सा कार्यक्रम प्रारंभ किया? तो ये जो कार्यक्रम चुनाव आयोग ने प्रारंभ किया था उसका नाम था इलेक्टर वेरिफिकेशन प्रोग्राम। क्या नाम था? Elector verification programme. अभी अभी हम लोग देखते हैं कि चुनाव में भागीदारी बहुत कम होती है। जो वोटिंग परसेंटेज है अगर वो 60 परसेंट पहुंच जाता है तो हमको लगने लगता है कि ये बहुत अच्छा वोट हो गया।
और पढ़े लिखे लोगों की संख्या बढ़ रही है और उसके बावजूद अगर ऐसा हो रहा है तो ये लोकतंत्र के लिए तो सही नहीं है। देखिए, ये सब चर्चाएँ जो मैं करता हूँ उसके पीछे यही एक कारण होता है कि आप इन चीज़ों के प्रति अवेयर रहिए और थोड़ा सा ऐसी चीज़ें करिए कि आप भागीदार बन सकें अपने लोकतंत्र में या जो भी ऐसी पार्टिसिपेशन हो। ठीक है। हाँ, एक सूचना आपको देनी थी। ए, अभी भी जो लोग बीओ का फुल कोर्स ज्वाइन करना चाहते हैं वो लोग कर सकते हैं। अभी बहुत डेट नहीं निकली है, कोर्सेज तो चालू हो गए हैं, कोर्सेज प्रोवाइड हो रहे हैं और मटेरियल भी दिया जा रहा है, लेकिन बहुत कुछ उसमें लेट नहीं हुआ है। और उसका लेट ना होने का कारण ये है कि हम जो मटेरियल देते हैं वो लॉगिन आईडी पासवर्ड पे देते हैं, तो वो हमेशा आपके उसमें पड़ा रहेगा जब तक कि कोर्स की डेट है, तो उसमें बहुत परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, कर सकते हैं। ठीक है, चलिए, अगर आपको इसमें ये कोर्स में रुचि है तो आप ये जो नंबर दिया हुआ है six three zero seven two eight one two one two, इस पर कॉन्टेक्ट कर सकते हैं, व्हाट्सएप कर सकते हैं, बीओ फुल कोर्स या टेस्ट सीरीज। नेक्स्ट है, टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में सबसे ज़्यादा विकेट लेने वाला गेंदबाज कौन है? तो ये जो गेंदबाज है वो है लसित मलिंगा। ये जो आंकड़े यहाँ बात हो रहे हैं ये 1 सितंबर 2019 तक हो रहे हैं। ए ऑप्शन इसका करेक्ट है। 1 सितंबर 2019 तक जो श्रीलंका के लसित मलिंगा हैं उन्होंने इंटरनेशनल क्रिकेट में सर्वाधिक विकेट लेने का रिकॉर्ड बनाया था, है ना। ये, ये किसकी बात हो रही है? टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट मैच में। सॉरी, मैं फिर से बोल रहा हूँ टी ट्वेंटी। तो निन्यानवे विकेट के साथ इस खेल के जो प्रारूप में इन्होंने ये कारनामा कर दिखाया। इसके पहले पूर्व कप्तान पाकिस्तान के जो शाहिद अफरीदी हैं उनका रिकॉर्ड रहा था। चलिए, UEFA men's player of the year का अवार्ड किसने जीता? तो ये अवार्ड जीता है वर्जिन वान डिक ने, वर्जिल वान डिक ने। बी ऑप्शन इसका करेक्ट है। नीदरलैंड और लिवरपूल के डिफेंडर हैं ये वर्जिन वान डिक, और इन्होंने UEFA men's player of the year 2018-19 का खिताब जीता था। जीन्स में और टी शर्ट पहन के आने पे सचिवालय में प्रतिबंध लगाने वाला राज्य कौन है? कि आप जीन्स और टी शर्ट पहन के वहां अगर नौकरी पाते हैं तो नहीं जा सकते। तो ये जो राज्य है वो बिहार है। ए ऑप्शन ये करेक्ट है। शालीन वस्त्रों को पहनने की बात यहाँ की गई और सौम्य रंग के शालीन गरिमा युक्त आरामदायक कपड़े पहन के कर्मचारी आए, ऐसा कहा गया। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस शहर में भारत का सबसे ऊंचा स्काई साइकिलिंग ट्रैक बनाया गया है? 9000 फीट की ऊंचाई पर है ये। तो ये बनाया गया है कहाँ पे? मनाली में। मनाली कहाँ पे है आप लोग जानते हैं? हिमाचल प्रदेश आप जब जाएंगे तो वहां पे मनाली आपको पर्यटन स्थल मिलेगा। यहीं पे 9000 फीट की ऊंचाई पर भारत का सबसे ऊंचा स्काई साइकिलिंग ट्रैक बनाया गया है और इसका जो परीक्षण है वो किया जा चुका है। 350 मीटर ये लंबा है 350 मीटर लंबा है और सबसे ऊँचा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री मोदी ने फिट इंडिया मूवमेंट की शुरुआत किस तिथि को की? तो ये जो तिथि है बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको किया था 29 अगस्त को। 29 अगस्त 2019 को ये स्टार्टिंग की गई है। डी ऑप्शन इसका करेक्ट है। और 29 अगस्त को होता है राष्ट्रीय खेल दिवस। और राष्ट्रीय खेल दिवस के दिन इसको किया गया है शुरुआत। और इंदिरा गांधी इंडोर स्टेडियम जो है, कहाँ का? ये स्टेडियम कहाँ है? दिल्ली में। वहाँ से इसका, इसकी शुरुआत जो है वो की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं। 29 अगस्त को प्रत्येक साल भारत में राष्ट्रीय खेल दिवस किसके जन्मदिन के अवसर पर मनाया जाता है? ये भी एक इंपॉर्टेंट प्रश्न है, कई बार ये पूछा गया है। तो 29 अगस्त को मेजर ध्यानचंद जी का जन्मदिन होता है। सी ऑप्शन इसका करेक्ट है। सॉरी, बी ऑप्शन पे दिया है मेजर ध्यानचंद। और मेजर ध्यानचंद जो थे उनको हॉकी का जादूगर कहा जाता था। और अब की बार 29 अगस्त 2019 को इनका कौन सा जन्मदिन मनाया गया है? तो 115वां जन्मदिन इनका मनाया गया है। इनका जो जन्म हुआ था वो हुआ था इलाहाबाद में, ध्यान जो प्रयागराज के नाम से जाना जाता है। ध्यानचंद ने भारत को ओलंपिक खेलों में स्वर्ण पदक दिलवाया था। भारत के राष्ट्रपति द्वारा ध्यानचंद की जयंती के दिन ही खेल जगत से जुड़े जो पुरस्कार हैं, अच्छे प्रदर्शन करने वाले जो खिलाड़ी हैं, जो लोग योगदान दे रहे हैं खेल में, उनको सम्मानित किया जाता है। तो ये पुरस्कार कौन से हैं? राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार, कल हम डिस्कस कर चुके हैं पिछली क्लास में, उसको देखिएगा किसको मिला है। अर्जुन पुरस्कार, ध्यानचंद पुरस्कार और द्रोणाचार्य पुरस्कार, ये सर्वोच्च खेल सम्मान है भारत के। तो किसको दिया गया था राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार? दीपा मलिक और बजरंग पुनिया को इस साल का। चलिए अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। चीन ने अपनी बैलिस्टिक मिसाइल गजनवी का हाल में सफलतापूर्वक परीक्षण किया। पहला स्टेटमेंट क्या ये सही है? ये गलत स्टेटमेंट है। ये चीन की नहीं, ये पाकिस्तान की बैलिस्टिक मिसाइल है और ये 290 किलोमीटर तक मार कर सकती है, तो ये सही है। केवल दो इसका उत्तर हो जाएगा, दो सही है, बी उत्तर हो जाएगा। ये पाकिस्तान की मिसाइल है, बस इतना ध्यान रखिएगा। और इसका सफलतापूर्वक इसने परीक्षण अभी किया था। कराची के पास इनका पड़ता है सोन मियानी उड़ान परीक्षण स्थल। सोन मियानी उड़ान परीक्षण रेंज है, वहीं से इन्होंने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तेंजिंग नोर्गे राष्ट्रीय पुरस्कार प्रथम बार किस आईपीएस अधिकारी को प्रदान किया गया? तो पहली बार ये किसी आईपीएस को दिया गया है तो वह है अपर्णा कुमार। ठीक है, और तेंजिंग नोर्गे साहसिक पुरस्कार जो दिया जाता है ये साहसिक कार्यों के लिए देश का सर्वोच्च पुरस्कार है। ठीक है, और पहली आईपीएस है इसको ये जीतने वाली। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में कौन भारत की पहली महिला फ्लाइंग यूनिट कमांडर बनी? तो ये बनी है एस धामी। ए ऑप्शन इसका करेक्ट है। भारतीय वायुसेना की ये विंग कमांडर एस धामी जो है, इनको फ्लाइट यूनिट की फ्लाइट कमांडर बनाया गया है।
इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। और चेतक हेलीकॉप्टर की एक यूनिट की फ्लाइंग कमांडर की ज़िम्मेदारी इनको अभी दी गई है, उसी ज़िम्मेदारी को वो निर्वहन करेंगी। अगला प्रश्न है, इनमें से कौन सा देश पहली बार संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन के संयुक्त राष्ट्र पार्टी कॉप फोर्टीन के चौदहवें सत्र की मेजबानी करेगा? तो ये जो मेजबानी है, ये भारत को मिली। भारत ने इस मेजबानी को संपन्न किया है और ये कर चुका है। ये सितंबर में हुआ था। दो से तेरह सितंबर के बीच में कॉप फोर्टीन का आयोजन यहाँ पर किया गया था भारत में। ठीक है? अगला प्रश्न, हाल में किस स्टेडियम का नाम बदलकर अरुण जेटली स्टेडियम कर दिया गया? तो ये कौन सा स्टेडियम है? तो ये स्टेडियम है फिरोज शाह कोटला स्टेडियम। फिरोज शाह कोटला स्टेडियम का नाम बदलकर ये कर दिया गया है अरुण जेटली स्टेडियम। अरुण जेटली के नाम पर इसको क्यों रखा गया है? क्योंकि अरुण जेटली जी जो थे, जिनका इस बार निधन हुआ है, वो राजनेता तो थे ही, साथ में खेल प्रशासक भी थे। तो इसीलिए उनकी याद में ये नामकरण किया गया है। रोजर फेडरर को किसी सेट में हराने वाला पहला भारतीय कौन है? तो यह है सुमित नागल। ए ऑप्शन इसका करेक्ट है। और ग्रैंड स्लेम यूएस ओपन के दौरान पहले राउंड में 20 बार के ग्रैंड स्लेम विजेता रहे रोजर फेडरर से इनका मुकाबला हुआ था और इनको पहले ही सेट में हरा दिया, है ना? और तीसरे नंबर के विश्व स्तर की खिलाड़ी हैं, वो बड़ी बात होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला प्रश्न है, कंचन चौधरी भट्टाचार्य का निधन हुआ, वह क्या थी? तो कंचन चौधरी भट्टाचार्य जो थी वो भारत की पहली महिला पुलिस महानिदेशक थी। पहली महिला पुलिस महानिदेशक, ठीक है, यानी कि कोई पहली महिला थी जो डीजीपी बनी थी और लंबे समय से बीमार चल रही थी। 1973 में ये आईपीएस बनी थी और 2004 में उत्तराखंड में ये पुलिस महानिदेशक बनी थी। अगर आपसे फ़र्स्ट आईपीएस पूछा जाएगा तो ये नहीं थी। फ़र्स्ट आईपीएस जो थी वो आ, कौन थी? किरण बेदी, और ये भारत की दूसरी महिला आईपीएस थी, ये भी याद रखिएगा, कंचन चौधरी भट्टाचार्य। किस देश ने प्रधानमंत्री मोदी को the King Hamad Order of the Renaissance सम्मान से नवाजा? इंपॉर्टेंट प्रश्न है, पूछ लिया जाता है। तो ये बहरीन ने इनको नवाजा है इस पुरस्कार से। Prince Khalifa bin Salman Al Khalifa, वहाँ के जो पता ये हैं खलीफ, वहाँ के क्या कहेंगे इनको, सुल्तान कहेंगे, सुल्तान है, उन्हीं के निमंत्रण पर ये बहरीन की यात्रा पर गए थे हमारे पीएम। यात्रा तो करते ही हैं हमारे पीएम, और बहरीन की यात्रा करने वाले पहले भारतीय प्रधानमंत्री भी हैं, ये भी ध्यान रखिएगा। और जब मुलाकात हुई तो पहली बार गए हैं तो कुछ तो देना ही था, इनको सबसे बड़ा पुरस्कार दे दिया गया वहां का। भारत और बहरीन के संबंधों को सुदृढ़ करने के लिए ये दिया गया है। अठारह नंबर प्रश्न है, अगस्त 2019 में विश्व युवा तीरंदाजी चैंपियनशिप का खिताब जीतने वाली खिलाड़ी कौन है? तो ये खिलाड़ी हैं कोमालिका बारी। कौन है? कोमालिका बारी। बी ऑप्शन इसका करेक्ट है।
टाटा तीरंदाजी अकादमी की हैं और इन्होंने स्पेन की राजधानी मैड्रिड है ना, वहाँ पर युवा तीरंदाजी चैंपियनशिप के फाइनल में स्वर्णिम निशाना साधा और इतिहास रच दिया। ठीक है, और जापान की वाका सोनोडा को इन्होंने हरा दिया था, स्वर्ण पदक फिर इन्होंने जीत लिया था। चलिए, वर्ल्ड चैंपियन बैडमिंटन चैंपियनशिप जीतने वाली पहली भारतीय खिलाड़ी कौन है? 19 नंबर प्रश्न, और इसका सही उत्तर है पीवी सिंधु। अच्छी खिलाड़ी हैं ये, सी ऑप्शन इसका करेक्ट है। और इन्होंने वर्ल्ड बैडमिंटन चैंपियनशिप जीता जापान की नोजोमी ओकुहारा को हराकर। ओकुहारा हार गई, जीता कौन? पीवी सिंधु। और लास्ट प्रश्न है आज का, the diary of Manu Gandhi पुस्तक का लोकार्पण किसने किया था? तो डायरी ऑफ मनु गांधी है तो इसकी लेखिका जो तो हैं वो तो मनु गांधी ही हो जाएँगी, ठीक है, क्योंकि उनकी डायरी है तो डायरी तो जिसकी होती है उसी का नाम है। तो इनका वैसे नाम है मनु गांधी का मृदुला गांधी। क्या नाम है इनका? मृदुला गांधी। और इसका जो विमोचन किया है वो किया है केंद्रीय मंत्री प्रहलाद सिंह पटेल ने। तो ए ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। इस तरीके से ये 20 करंट अफेयर के प्रश्न हमने देखे, इसको तैयार करते रहिए। कुछ लोग कह रहे हैं 50 डिस्कस करिए, है ना, 50 डिस्कस करेंगे तो इतने करंट अफेयर के प्रश्न थोड़ी होते हैं कि इसको हम डिस्कस किया करेंगे दो महीने, और इतना बड़ा वीडियो सब लोग देख भी नहीं पाते हैं। और आप लोग परेशान ना होइए, जो चीज़ यहाँ पे स्टार्ट की जाती है उसको समाप्त करके ही दम लिया जाता है, इसको जिद कहें या कमिटमेंट कहें, मैं उससे पीछे नहीं हटता। और बाकी बहुत सारे लोग पीडीएफ और ये सारी चीज़ें मांग रहे हैं, कुछ मेरे भी नियम कानून हैं और सारी चीज़ें मैं ऐसे नहीं दे सकता, क्योंकि कुछ लोग हमको फेड करते हैं, उनको जो मैं चीज़ें देता हूँ अगर मैं सबको दे दूँगा तो फेड वालों को थोड़ा सा दिक्कत होगी। जो चीज़ें देने लायक होती हैं मैं यहाँ भी दे देता हूँ, ऐसा नहीं है यहाँ पे कुछ बंद हो जाएगा, जो भी आगे देने वाला होगा, जो देता रहता था वो दूँगा, वो मैं प्रोवाइड कराऊँगा, पूरी टीम मेरी प्रोवाइड कराएगी। लेकिन जो चीज़ें पेड हैं उसको आप ऐसे आ, मतलब कहते हैं तो थोड़ा सा आप सोच के इसको कहिए, कोई उसमें वो नहीं है, आप आपका हक है, आप मांग सकते हैं। लेकिन थोड़ा सा ऐसा लगता है ना कि जिन्होंने टीम ने मेहनत की है और उन्होंने पैकेज पूरा टीम ने तैयार किया है, तो उन रूल्स को मुझे भी फॉलो करना पड़ता है। ठीक है, thank you, thank you very much, all the.